So hello everyone and welcome back to another very important video session from your own channel Ozone Classes. मेरा नाम है Vipin Kumar Sharma and I am your biology mentor. In this particular video, I am here with a very very important announcement for you guys कि शक्तिमान Biology Series लॉन्च होने वाली है from tomorrow onwards. You will be getting 10 grand videos which will be assuring you to get 330 plus marks guaranteed in NEET entrance examination, because ये सारी की सारी जो वीडियोस हैं ये एनसीईआरटी बेस्ड वीडियोस हैं और एनसीईआरटी का एक भी वर्ड ऐसा नहीं है जो स्किप हुआ है। मेरे जो most favourite one shot videos हैं उनको मैंने यहाँ पर बहुत बेहतर तरीके से ट्रिम करके मर्ज करके आप लोगों के लिए तैयार किया है और ये सीरीज कभी रुके ना और बिल्कुल बिना किसी फ्लॉ के, बिना किसी फॉल्ट के, बिना किसी रुकावट के चलती रहे, इसीलिए मैंने सारी वीडियोस पहले ही अपलोड कर दी हैं। मैं आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आपको किस तरीके से इन वीडियोस का फायदा उठाना है, मैक्सिमम आउटपुट आप मिनिमम टाइम में कैसे ले सकते हैं और आप इन 20 दिनों में अपना बायोलॉजी सिलेबस किस तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं, किस ड्यूरेशन पे आपकी वीडियो आएगी, किस टाइमिंग पर वीडियो आएगी, कितनी स्पीड पर आपको इसे देखना है, किस तरीके से आपको मैक्सिमम आउटपुट निकालना है, सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। सो गाइज, अगर आपने अभी तक मेरा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए। Telegram Channel का नाम है ओजोन क्लासेस और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा। Why it is important to join my Telegram channel? क्योंकि मेरा unacademy पे एक फ्री क्रैश कोर्स चल रहा है NEET 2020 वाले बच्चों के लिए। काफी सारे स्टूडेंट्स इस फ्री क्रैश कोर्स में आते हैं और रोज मेरी वीडियोस देखते हैं। आपको करना क्या होता है, टेलीग्राम पर मैं आपको रोज रात को लिंक्स देता हूं अगले दिन की वीडियोस का, आपको सिर्फ उन वीडियोस पर क्लिक करना रहता है और दिन के 2 चैप्टर लाइव मुझसे पढ़ने रहते हैं 2-3 घंटे के अंदर अंदर। तो यहां पर क्या होता है, लाइव डिस्कशन जब होती है आपको रियल टाइम एनालिसिस होता है किसी भी चीज का, आप उस चीज को बेहतर कैप्चर कर पाते हो। और दिन की 4 घंटे की वीडियोस बनती हैं, तीन साढ़े तीन घंटे की वीडियो मिनिमम बनती हैं आपके लाइव प्लेटफॉर्म पे, जो कि सिर्फ आप लोगों के लिए है। प्लीज उसका फायदा उठाइए बिकॉज आपको एक पैसा भी नहीं देना पड़ रहा है। आप मेरे सेकंड चैनल ओजोन क्लासेस 2.0 को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। And if you want to get connected to me on Instagram then you are free to use that. Now there are different videos जो कि मैं ऑलरेडी बना के अपलोड कर चुका हूं। काफी सारी ऐसी वीडियोस थी जो 12 घंटे से ज्यादा की थी, उन्हें मुझे 2 पार्ट्स में ट्रिम करना पड़ा बिकॉज यूट्यूब की अभी एक नई पॉलिसी आई है कि 12 घंटे से ज्यादा के मैराथन सेशंस और 12 घंटे से ज्यादा की प्री मेड वीडियोस जो है आपकी अपलोड नहीं होंगी, आपको उसे 11 घंटे कुछ मिनट का रखना होगा तब जाके वो प्रोसेस होंगी। तो इसीलिए मेरी वीडियोस काफी बार प्रोसेसिंग के टाइम पर फेल हो गई थी। बाद में मैंने जब गूगल सर्च किया तो मुझे एनालाइज हुआ कि मैं कितनी बड़ी गलती कर रहा हूं और इस वजह से मेरा पूरा का पूरा टाइम भी वेस्ट हो रहा है और काफी सारी वीडियोस आपकी रेंडर भी नहीं हो पाई ठीक से। So what you have to do is you need to watch these videos at a speed of 1.5x if you are a slow learner and 2x if you have already gone through NCERT. अगर आपने मेरे वन शॉट्स देखे, आप इसे 2x पर देखेंगे, प्लस आप हाथ में क्या रखेंगे, आप एनसीईआरटी बुक रखेंगे। एनसीईआरटी बुक को हाथ में रखना है और 2x पर मेरी वीडियोस देखनी है। तो एक वीडियो की जितनी ड्यूरेशन है उससे आधी ड्यूरेशन में आप क्या कर लेंगे, उस पूरी वीडियो को खत्म कर देंगे। और एक वीडियो में मल्टीपल चैप्टर्स हैं, जैसे कि आपका सिस्टमैटिक्स है। सो सिस्टमैटिक्स की जो वीडियो है ये 8 घंटे के आसपास की है, जिसमें 4 चैप्टर्स हैं आपके फुल डिटेल में। यानी ओवरऑल अगर आप इसे 2x पे देखेंगे तो आप 4 घंटे में 4 चैप्टर कंप्लीट कर देंगे, एक आवर में एक चैप्टर आप लोग कंप्लीट कर देंगे।
और अगर आप 1.5x पे देखते हो तो 1.5 आवर में आप लोग एक चैप्टर कंप्लीट कर देंगे। इससे बेहतर रिवीजन स्पीड तुम्हें दुनिया में कहीं पे भी नहीं मिलेगी, जो ये गारंटी देती हो कि आपका पूरा अच्छे से रिवीजन हो जाएगा और आपका कोई भी क्वेश्चन यहां से बाहर नहीं निकल के जाएगा। कोई एक्स्ट्रा चीज भी होती है तो वो भी मैं आपको साथ साथ बताता रहता हूं। देन आपका 10 घंटे के आसपास की है स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन की वीडियो। 10 घंटे की इसीलिए है क्योंकि इसमें ढाई घंटे के आसपास का कंटेंट आपका अर्थवॉर्म और फ्रॉग का है जो आप स्किप कर सकते हो। तो ओवरऑल ये वीडियो भी आपकी 8 घंटे की है और इसमें अगर आप इसे 2x पर देखते हैं तो आप 4 घंटे में अपनी पूरी यूनिट कवर कर सकते हैं। मैं ये अज्यूम करके चलूंगा कि आप दिन के 4 घंटे बायोलॉजी को देंगे। अगर आप हाथ में एनसीईआरटी रख के इन बुक्स की मदद से पढ़ते पढ़ते ये वीडियोस देखते हैं तो आप दिन के 4 घंटे देने के बाद भी 10 दिन में अपना सिलेबस पूरा कर सकते हैं। और अगर आप लाइव पढ़ना चाहते हैं तो आपके लिए दूसरा ऑप्शन मैंने खोल के रख दिया है, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको सारे के सारे लिंक्स डिटेल फॉर्म में मिल जाएंगे। थर्ड यूनिट जो है वो आपकी 8 घंटे से भी कम की है, जिसमें सेल बायोलॉजी, बायोमोलिक्यूल्स और सेल डिवीजन आपका कंप्लीट है। यानी यहां पर भी आपका क्या होगा, 2x पे करके देखेंगे आप तो 4 घंटे में आपकी पूरी यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। प्लांट फिजियोलॉजी में 5 चैप्टर्स हैं और 10 घंटे की ये वीडियो है, यानी अगेन आप 5 घंटे में देखेंगे या 6 घंटे में या 7 घंटे में देखेंगे तो आपके 5 चैप्टर्स कंप्लीट हो जाएंगे। यानी ओवरऑल आपका 1 से सवा घंटे में एक चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा डिटेल्ड एनालिसिस के साथ, बहुत बेहतरीन तरीके से। तो ये आपका प्लांट फिजियोलॉजी है। ह्यूमन फिजियोलॉजी को मुझे 2 टुकड़ों में तोड़ना पड़ा क्योंकि 7 और 6 आपका कितना बन रहा था, 13 14 आवर्स की वीडियो बन रही थी जो कि 12 से ज्यादा थी। तो इसके 2 पार्ट्स आएंगे, पार्ट 1 एंड पार्ट 2। सो यहां पर हम क्या करेंगे, 7 घंटे और 7 घंटे, यानी कि अगर 2x पे देखेंगे 3.5 से 5 घंटे के अंदर, यानी 10 घंटे के अंदर हम अपनी पूरी की पूरी फिजियोलॉजी 7 से 10 घंटे में कवर कर देंगे। यानी एक चैप्टर को वही आपका एवरेज 1 से सवा घंटा हम लोग देंगे और उसे हम कवर कर देंगे। सुबह का टाइम जो है यूजुअली वो मैं रखूंगा 10:30 के आसपास का, यानी रोज सुबह 10:30 बजे। अब मैं इन वीडियोस को ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं बिकॉज मेरे ऊपर काफी प्रेशर था पिछले कुछ दिनों से। मेरा क्रैश कोर्स भी चल रहा है, मैं unacademy के चैनल पर भी पढ़ा रहा हूं, मैं ओजोन क्लासेस पर भी पढ़ा रहा हूं, ये NEET पोस्टपोन वाली भसड़ भी मची हुई है और मैं अपनी भी पढ़ाई कर रहा हूं। तो ओवरऑल दिमाग यार बहुत ही ज्यादा you know खराब हो चुका था मेरा। मैंने सोचा कि मैं तभी कमिट करूंगा जब मैं सारी वीडियोस बना बना के अपलोड कर दूंगा। तो मैंने सारी वीडियोस बना के अपलोड कर दी। अब मुझे सिर्फ एक क्लिक करना है रोज सुबह, एक क्लिक करते ही वीडियोस आपके पास बिना किसी देरी के पहुंच जाएंगी और एक भी दिन आपका वेस्ट नहीं होगा। अगर मैं कमिट कर रहा हूं कि कल से आपकी सीरीज स्टार्ट हो जाएगी तो मानिए कल से आपकी सीरीज ये स्टार्ट हो जाएगी। तो ह्यूमन फिजियोलॉजी जो है वो आपका फिर कंप्लीट हो जाएगा। देन आपका रिप्रोडक्शन जो यूनिट है ये 8 घंटे से भी कम में है, 4 चैप्टर आपके हैं, यानी 1 घंटे से सवा घंटे में आपका एक चैप्टर यहां पर भी हो जाएगा। जेनेटिक्स जो है इसमें 7.25 घंटे की ये वीडियो है, यानी ओवरऑल आपको मान के चलो 7 घंटे में 3 चैप्टर्स हैं, तो अगर आप 2x पर भी देखते हैं तो 1 से सवा घंटे में आपका 3.5 घंटों में क्या हो जाएगा, पूरी यूनिट कंप्लीट हो जाएगी।
देन आपका complete biology in human welfare आपका सिर्फ साढ़े पांच घंटे की वीडियो है जिसमें तीन चैप्टर हैं, क्योंकि इसमें छोटे छोटे चैप्टर्स हैं तो ये आपकी बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपकी सारी यूनिट्स तैयार हो जाएंगी। आप ओवरऑल तीन घंटों के अंदर अंदर, तीन घंटे से भी कम में आप क्या है इन तीनों के तीनों चैप्टर्स को कवर अप कर सकते हो। अगर आप टू एक्स पर देखते हो एक घंटे से भी कम में आपका एक चैप्टर रिवाइज हो जाएगा NEET लेवल का। ओके, देन कंप्लीट बायोटेक्नोलॉजी आपकी तीन घंटे की है, यानी एक घंटे या डेढ़ घंटे के अंदर टू एक्स पर देखते हो आप डेढ़ घंटे के अंदर क्या कर सकते हो, दोनों चैप्टर कंप्लीट कर सकते हो। एक एक घंटे में भी अगर आप मैक्सिमम मान के चलो एक चैप्टर आपका कंप्लीट होगा। देन आपकी इकोलॉजी है, इकोलॉजी आपकी नौ घंटे या आठ घंटे के आसपास की है, तो चार चैप्टर्स है। आप अगर एक एवरेज लगाएं टू एक्स पर अगर आप देखते हैं तो आप सवा से डेढ़ घंटे के अंदर एक चैप्टर कर देंगे। यानी आपको दिन के मुझे कितने कितने टाइम देने हैं, बल्कि बायोटेक में तो आपको दिन को मुझे कितना डेढ़ घंटा देना है, बचे हुए टाइम में आप क्या कर सकते हैं, चार से छह घंटा आप दिन का अगर देंगे तो आप इस सीरीज को देख सकते हैं। अगर आप स्टार्टिंग से तैयारी कर रहे हैं तो 1.5x पर देखिए, अगर आप तैयारी कर चुके हैं 2x पर देखिए, इससे बेहतर रिवीजन तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा। ये मैं डंके की चोट पर कह सकता हूं, ये तुम वीडियोस को देखकर खुद मानोगे कि इससे बढ़िया रिवीजन नहीं हो सकता था। प्लस आप लोग जो है इसके साथ साथ अपने फिजिक्स और केमिस्ट्री की भी तैयारी करते रहिए। फिजिक्स का क्रैश कोर्स ऑलरेडी चैनल पर कंप्लीट हो चुका है। फिजिकल जो है लव भाई अभी कंप्लीट करा देंगे, इलेवेंथ की फिजिकल कल कंप्लीट हो जाएगी, इसके बाद आपकी ट्वेल्थ की फिजिकल चलेगी, देन ऑर्गेनिक और कुछ आपके बायो ऑर्गेनिक के चैप्टर्स जो है जैसे कि एनवायरमेंटल केमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जैसे कि मैं कराने वाला हूं आपको। उसके अलावा कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, बायोमोलिक्यूल्स, आपका केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, पॉलीमर्स, उनको भी आप लोग देख सकते हैं और अपने इन चैप्टर्स को तैयार कर सकते हैं एक बेहतर वे में। So what you have to do is you just have to complete your syllabus at least one before the entrance examination. देखो यार, पोस्टपोन हो ना हो अलग बात है, हमें अपनी तैयारी पूरी करनी ही है, आज नहीं तो कल करनी है। तो हम क्या करें, चिंता मुक्त होकर बीस दिन में अपने सिलेबस को रगड़ के रख दें। यह हमारा प्रोटोगेटिव होना चाहिए, यह अपना उद्देश्य है कि अपना सिलेबस पूरा करके रख दो, जिससे बाद में सिर्फ एक बार रिवीजन लेना पड़े, दैट्स इट। फिर चाहे कभी भी हो एग्जाम, हमें कोई खासा मतलब नहीं है। ऑलरेडी आपकी डिटेल्ड वीडियोस भी काफी सारी चल रही हैं चैनल पे। प्रयास बैच वाले बच्चों से एक बहुत बड़ा सॉरी कि मैं उनके बैच को थोड़े दिन के लिए कंटिन्यू नहीं कर पा रहा हूं, क्योंकि काफी ज्यादा वो रिक्वेस्ट करते हैं। मैं आप लोगों के लिए नोट्स बनाने लग पड़ा हूं। मैं चाहता हूं कि मैं सारे के सारे लेक्चर्स एक जैसे बनाऊं। अगर अभी मैं जल्दबाजी में कोई लेक्चर डाल देता हूं उसका आपको ही मलाल होगा आगे, क्योंकि सारे लेक्चर्स एक जैसे नहीं दिखेंगे। I want to teach Prayas batch students with my own hand written notes, और वो Handwritten Notes मैं अपने आईपैड पे बना रहा हूं तो वो बहुत ही खूबसूरत दिखेंगे, उनमें इमेज इनकॉर्पोरेशन जो है वो बहुत ही बेहतर है। आपको एक ऐसा एक्सपीरियंस मिलेगा जो आपको बहुत बहुत मस्त लगेगा और आपको पढ़ने में मजा आएगा। So I want all my lectures to be in that way. मेरे को काफी बार लगती है कि मैंने लिविंग वर्ल्ड बना के भी गलती कर दी, क्योंकि लिविंग वर्ल्ड जो है अप टू द मार्क मुझे नहीं लगा।
आप लोगों के लिए कंटेंट वो बेस्ट था, उसमें कोई कमी नहीं है, लेकिन मैं चाहता था कि वो भी मैं पूरा का पूरा हैंड रिटन बनाऊं, क्योंकि अभी जो मैं नोट्स बना रहा हूं हैंड रिटन, उनका लेवल जब तुम देखोगे तो तुम खुद बोलोगे सर लिविंग वर्ल्ड एक बार दोबारा पढ़ा दो, जो कि मैं पढ़ाऊंगा भी। I want whole content of the Prayas batch to look similar, एक जैसा दिखे, अच्छा दिखे, ऐसा लगे हाँ भाई कंटिन्यूटी में चलती है, ये बंदा ढंग से काम करता है। आज के दिन में भाई मैं आठ घंटे पढ़ाता हूं ऑनलाइन, आठ घंटे दिन के। जब मैं आठ घंटे पढ़ा सकता हूं दिन के, तो प्रयास बैच को क्या मैं दिन के चार घंटे भी नहीं दूंगा? जिस दिन बीस दिन की बात और है, जिस दिन NEET खत्म हो गया ना, दिन के चार घंटे तुम्हारा सिलेबस चार महीने पांच महीने के अंदर खत्म हो जाएगा, तुम्हारे हाथ में सारी चीजें आ जाएंगी। That is a surety, that is I am assuring you guys, because मेरा बहुत ज्यादा मन है प्रयास बनाने का, लेकिन काफी चीजें मुझे रोक रही हैं, क्योंकि मैं कमिटमेंट दे चुका हूं NEET 2020 वाले स्टूडेंट्स को कि आपका क्रैश कोर्स कराऊंगा, ओके। और मैंने ये भी आपसे कमिट किया था कि मैं प्रयास में बेस्ट चीजें दूंगा तुम्हें, उसके लिए मुझे नोट्स बनाने पड़ रहे हैं और नोट्स बनाना इज रियली हेक्टिक। मैं चाहता हूं कि मैं एक बार नोट्स बनाऊं जो लाइफ टाइम मेरे साथ रहें। वो इतनी ब्रिलियंट क्वालिटी के नोट्स होंगे कि जब तुम उन्हें देखोगे और जब तुम उनसे पढ़ोगे तो तुम्हें ऐसा लगेगा यार मचा दिया बंदे ने। I want that kind of appreciation. मैं ये नहीं चाहता कि एक भी बंदा आके मुझे ये बोल दे कि यार मजा नहीं आया। मैं चाहता हूं कि जो जेन्युइन सपोर्टर है वो देखे तो वो बोले यार मजा आ गया पढ़ के, ऐसा मुझे पढ़ना है। और ये जो पढ़ाता है ना, ये एक लेवल है। बस मेरे को वो चीजें सीखनी है, मैं अपने आप में बेहतरी इंप्रूवमेंट करने की कोशिश कर रहा हूं और वो इंप्रूवमेंट मुझे आपसे ही मिली है। आप लोगों के फीडबैक्स को ही मैंने इनकॉर्पोरेट किया है अपने आप को बेहतर बनाने के लिए। I want that chance only, I just want that chance to prove myself best in terms of content. अगर मैं वो रख देता हूं तुम्हारे आगे परोस कर, तुम लोग कसम से बहुत बहुत खुश हो जाओगे। So please give me and you know, एक मोहलत दे दो थोड़े दिन की। अभी मैं थोड़ा सा फंसा हुआ हूं अलग अलग कामों में और बहुत ज़्यादा कुछ तकलीफें हैं जो चल रही हैं। काफ़ी बार तो यार बताओ सब कुछ रेडी होता है, इंटरनेट ही नहीं आता, काफ़ी बार कुछ फैमिली इश्यूज हो जाते हैं, सबकी फैमिली में ही होते होंगे आई थिंक। सो काफ़ी बार ऐसा होता है नहीं बन पाती वीडियोस, काफ़ी बार बुरा लगता है कमिटमेंट तोड़ के, लेकिन I just want to tell you guys that I really think about you and the content that you are going to see in the future on this channel, that will be the best content that you have seen on YouTube probably. I mean that's totally your call कि आप किसे बहुत ही ज़्यादा बेस्ट मानते हो, लेकिन एक स्टूडेंट जैसा मैंने स्टूडेंट का अप्रोच जो लेकर चला हूं और जो स्टूडेंट से मैंने फीडबैक लिया उस हिसाब से मैं जो आपको देने वाला हूं ना, वो मेरी तरफ से मेरा हंड्रेड परसेंट बेस्ट होगा, बहुत बेस्ट होगा इन टर्म्स ऑफ टीचिंग। अपनी मेथोडोलॉजी को मैंने थोड़ा बहुत चेंज किया है, चीज़ें मैं अडॉप्ट करता जा रहा हूँ टाइम के साथ, और अपने कंटेंट की लिखावट को मैंने थोड़ा बहुत इंप्रोवाइज किया है, वो भी मैंने आप लोगों के फीडबैक से लिया है। सो प्लीज़ मेक श्योर कि आप लोग सपोर्ट करें, आप लोगों का ऑलरेडी बहुत प्यार है। I don't want to you know dishearten the students of Prayas batch. तुम लोगों के लिए इतना बढ़िया कंटेंट आएगा कि तुम लोग पागल हो जाओगे NEET 2021 वालों, दैट इज अ प्रॉमिस। और NEET 2022 वालों तुम्हारे लिए तो यार पूरी जान है, बट NEET 2020 वालों को मैं अपना पूरा अभी हंड्रेड परसेंट देना चाहता हूँ, because it really becomes important. अगर कोई भी मिस हैपनिंग होती है, I don't want to take that blame on me कि मैं नहीं करवा पाया पूरा। मैंने जो भी क्लेम किया है वो इस चैनल पे होगा और वो मैं करवा के रहूंगा। That is my promise, right. Thank you so much guys. आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, जुड़ सकते हो हमारे साथ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। 96,000 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। It really means a lot to me. We are very close to 100K and I know कि आप लोग बहुत जल्दी वो भी करा दोगे। लॉट्स ऑफ लव, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत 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 ज़्यादा शुक्रिया। Thank you so much guys, lots of love. I will catch you in the next video. Thank you.